आपका आपकी अपनी चैनल ncert eTeaching में सबसे पहले सभी बच्चों को कॉन्ग्रेचुलेशन। आप सभी बच्चों ने बहुत अच्छे से पढ़ाई की और आप सब थर्ड क्लास में आ गए। तो अब आप अपने आप के लिए ताली बजाएं। अभी थर्ड क्लास में भी आपको बहुत अच्छे से पढ़ाई करनी है, है ना? तो थर्ड क्लास में आपकी पहली कविता है हिंदी की कक्कू। तो आइए हम कक्कू कविता गाएंगे और उसके प्रश्नों और जवाबों की चर्चा करेंगे। आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो बच्चों, इस साल भी आपको बहुत अच्छे से पढ़ाई करती रहनी, करते रहनी है। चलिए आइए वीडियो शुरू करते हैं। पहले हम कविता गाते हैं। नाम है उसका कक्कू, नाम है उसका कक्कू, कक्कू माने कोयल होता, लेकिन यह तो दिन भर रोता, इसीलिए हम इसे चिढ़ाते, कहते इसको सक्कू। नाम है उसका कक्कू, नाम है उसका कक्कू। कोयल माने मिश्री जैसी मीठी जिसकी बोली, यह तो जाता भड़क करो जब इससे तनिक ठिठोली, इसीलिए तो कभी कभी हम कहते इसको भक्कू। नाम है उसका कक्कू, नाम है उसका कक्कू। कक्कू वह जो गाना गाए, बात बात में जो चिढ़ जाए, रहता मुंह जो सदा फुलाए, गाना जिसको जरा न आए, ऐसे झगड़ालू को अब से क्यों न कहे हम झक्कू, ऐसे झगड़ालू को अब से क्यों न कहे हम झक्कू। नाम है उसका कक्कू, नाम है उसका कक्कू। तो बच्चों, ये जो कक्कू नाम की कविता है, ये कक्कू नाम के एक बालक के बारे में है। और ये कविता जो लिखने वाले हैं ये अंकल, इनका नाम है रमेश चंद्र शाह। तो बच्चों, जो भी कविता लिखते हैं उनको हम हिंदी में बोलते हैं कवि। कविता वो होती है जिसको हम गा सकते हैं कोई भी अपनी ट्यून में। तो कविता को लिखने वाले जो अंकल होते हैं उनको हम बोलते हैं कवि। तो इस कविता के लेखक हैं, कवि हैं रमेश चंद्र शाह। आइए कविता को वापस से उसके अर्थों को समझते हैं। तो ये कविता में बोला गया है कि ये एक, एक लड़का है जिसका नाम है कक्कू। तो कक्कू का मतलब तो कोयल होता है, माने मतलब उसका अर्थ, कक्कू का मतलब होता है कोयल। तो कोयल तो कितना मीठा गाना गाती है, कू कू कुहू गाती रहती है, हमें सुनने में बहुत अच्छा लगता है। पर यह कक्कू नाम का बच्चा तो पूरा दिन रोता रहता है और इसीलिए जो बच्चे हैं उसको चिढ़ाते हैं। क्या चिढ़ाते हैं? सक्कू। सक्कू मतलब जो पानी ढोते रहता है, जो रोते रहता है। इसके बाद में बाद वाले में बच्चे बोलते हैं कि कोयल माने मिश्री जैसी, कोयल की जो बोली होती है, कोयल इतना मीठा बोलती है कि हमें बहुत अच्छा लगता है। मिश्री मतलब चीनी जैसी मीठी चीज़, तो कोयल की बोली तो एकदम मीठी होती है, पर ये तो भड़क जाता है। भड़कना मतलब गुस्सा करना, भड़कना मतलब गुस्सा करना। ये तो गुस्सा करने लगता है ये कक्कू नाम का लड़का। जब भी हमसे तनिक मतलब ज़रा सी और ठिठोली मतलब मजाक, जब भी हम उससे ज़रा सी भी मजाक करते हैं तो गुस्सा करने लगता है और इसीलिए उसको क्या बोलते हैं? भक्कू। भक्कू का मतलब जो बात बात पे गुस्सा करते रहता है। कक्कू वह जो गाना गाए, कक्कू तो कोयल होती है और कोयल तो इतना मीठा गाना गाती है, पर ये कक्कू नाम का लड़का तो चिढ़ता ही रहता है, मुंह फुलाए रखता है और किसी से हंसी खुशी से बात नहीं करता है, नाराज़ हो जाता है और झगड़ा करते रहता है सबसे। झगड़ालू मतलब जो झगड़ा करते रहता है। और इसीलिए मुंह फुलाना मतलब, मुंह फुलाना मतलब उदास रहना या तो क्रोधित होना, गुस्सा होना, तो झगड़ा भी बहुत ज़्यादा करता है। इसीलिए हम उसको क्या बोलते हैं? झक्कू, जो बहुत ज़्यादा झगड़ा करता है। और उसका नाम तो कक्कू है, पर ये बच्चे जो है वो उसको सक्कू बुलाते हैं क्योंकि वो रोते रहता है, भक्कू बुलाते हैं क्योंकि वो भड़क जाता है, और झक्कू बुलाते हैं क्योंकि वो झगड़ा करते रहता है। तो बच्चों ये झक्कू, सक्कू, भक्कू ये सारे समान तुक वाले शब्द हैं, मिलते जुलते शब्द हैं। गाए, जाए, फुलाए, आए, ये भी समान तुक वाले शब्द हैं, है ना। चलिए तो अब जो कविता के प्रश्न उत्तर है उसकी चर्चा करते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। नाम ही नाम, तुम अपना नाम लिखो और बताओ कि तुम्हारे नाम का मतलब क्या है। मम्मी पापा से अपने ना अपना नाम का अर्थ ज़रूर पूछना और बताना। जैसे मैं अपने नाम के बारे में बताती हूँ, मेरा नाम है हैप्पी, तो हैप्पी का मतलब होता है खुश या तो खुशी। खुशी थोड़ा अच्छा लगता है तो मैं इसको लिख सकती हूँ हैप्पी मतलब खुशी, मेरे नाम का मतलब है। तो आप भी अपने नाम का अर्थ ढूंढने के लिए आप गूगल कर सकते हैं, आप बोल सकते हैं और उसका जो भी अर्थ होगा वो आ जाएगा। या तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं आपको आपके नाम का अर्थ समझा दूंगी क्या है। अब है तुम्हारे कितने नाम, तुम्हें लोग और किन किन नामों से बुलाते हैं। जैसे प्यार वाला नाम क्या है, जैसे मेरी बेटी है तो उसका प्यार वाला नाम उसको हम घर पे पीहू बुलाते हैं, उसको और पिया बुलाते हैं, पिया।
है ना। और चिढ़ाने वाला नाम, तो चिढ़ाने वाला नाम उसको कुछ भी चिढ़ा सकते हैं हम, बच्चों पर किसी को चिढ़ाना नहीं चाहिए। जैसे मैं उसको कभी पीघू बुला देती हूँ, चिढ़ाने वाला नाम, कभी घुघू बुला देती हूँ, चिढ़ाने वाला नाम। दोस्तों का दिया नाम, तो उसके बड़े बड़े दोस्त हैं तो उसको गुड़िया बुलाते हैं कोई कोई, कोई कोई उसको परी भी बुलाता है। तो आपको भी आपके दोस्त जिस नाम से बुलाते हो वो आप इधर नाम लिखेंगे। आगे बढ़ते हैं, सोचो और लिखो कि किसी किसी को नीचे दिए गए नामों से क्यों बुलाया जाता होगा। जैसे गप्पू, तो हम किसी को गप्पू क्यों बुलाते हैं? क्योंकि वो ज़्यादा गप्पे लगाता है, ज़्यादा बातें करता है। जो भी ज़्यादा बातें करता है उसको हम बोलते हैं गप्पू। भोली मतलब जो बहुत ही सीधी सादी हो, जो भी लड़की सीधी सादी हो उसको हम बोलते हैं कि ये तो बड़ी भोली लड़की है। छुटकी मतलब सबसे छोटी, जो भी लड़की सबसे छोटी होती है उसको हम बोल देते हैं छुटकी। और गोलू मतलब जो ज़्यादा गोल मटोल होगा उसको हम बोल देंगे गोलू, ये तो गोलू है। पर बच्चों चिढ़ाने से, चिढ़ाना अच्छी बात नहीं होता है, तो हम किसी को भी चिढ़ाएंगे नहीं, है ना। आगे बढ़ते हैं। अब बताओ तुम्हारा कौन सा दोस्त, कौन सी सहेली भक्कू है, झक्कू है और गप्पू है। भक्कू मतलब जो ज़्यादा गुस्सा करता है, ज़्यादा भड़कता है, झक्कू मतलब ज़्यादा झगड़ा करता है और जो ज़्यादा बातें करता है। तो बच्चों आपके दोस्तों के बारे में तो आपको ही पता होगा, तो आप यहाँ पे अपने दोस्तों के नाम लिख दीजिएगा जो ज़्यादा लड़ गुस्सा करते हैं, ज़्यादा लड़ाई करते हैं और ज़्यादा बातें करते हैं। अब कविता का समय। कक्कू वह जो सदा हंसाए, रोना उससे ज़रा न आए, चिड़िया के संग गाना गाए, संग मोर के नाच वो नाचे, नाचे गाए। इसीलिए तो कभी कभी हम कहते इसको न चक्कू, न चक्कू मतलब जो नाचता रहता है। आप कुछ भी अपने मन से ऐसी कविता बना सकते हैं, है ना। आगे बढ़ते हैं। कक्कू कैसा है? कक्कू कोयल जैसा क्यों नहीं है? लिखो। तो कक्कू कोयल जैसा नहीं है क्योंकि वह दिन भर रोता रहता है। वह दिन भर क्या करता रहता है? रोता रहता है और उसको गाना बिल्कुल नहीं आता है। उसको बिल्कुल गाना नहीं आता है, उसको गाना नहीं आता है और वो सबसे झगड़ा करता रहता है।
वह सबसे लड़ाई झगड़ा करता रहता है, इसीलिए वो कोयल जैसा नहीं है। उसकी बोली भी मीठी नहीं है। अब देखो ये है नामों की रेल। पांच पांच बच्चों की टोली बना लो। अब अपनी अपनी टोलियों के बच्चों के नाम रेल के डिब्बों में लिखो। जैसे राजू, और हमारी ग्रुप में है भोली, और हमारी ग्रुप में है मीना, और हमारे ग्रुप में है राम, और हमारे ग्रुप में है श्याम। अब इनको वर्णमाला के क्रम से लगाना है। जैसे आप अ से अह बोलते हैं, फिर क ख ग घ बोलते हैं, वैसे आप बोलते जाएंगे और फिर उनको अपने नामों से ऐड करते जाएंगे। जैसे हम क से, क से कोई भी शब्द नहीं है, फिर उनको वर्णमाला के नाम से लगाएंगे हम, है ना। तो हमने क्या क्या नाम लिखे थे वापस हमें देखना पड़ेगा एक बार। मैं इधर लगा देती हूँ। एक तो राजू था इसमें, चलिए मैं वर्णमाला के हिसाब से ही लगा देती हूँ कोई भी नाम। तो कमला कर देते हैं पहला नाम, फिर हम कर देते हैं ग से कोई गीता नाम कर देते हैं, फिर च से चंदन नाम कर देते हैं, वर्णमाला के क्रम से, है ना। वही नाम आपको आगे भी ऊपर भी लिखने हैं। चंदन के बाद कर देते हैं मीना। चार नाम हो गए हैं। और श से कर देते हैं शीला। तो ये पांच नाम हमारे पास हो गए हैं जो वर्णमाला के क्रम में है। अब देखिए, क्या तुम्हें भी कोई चिढ़ाता है? तब तुम्हें कैसा लगता है? कक्षा में चर्चा करो। तो जब भी हमें कोई चिढ़ाता है हमें बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, और फिर भी हमें अगर दोस्त चिढ़ाते हैं तो कभी-कभी मैं बुरा नहीं मानता हूँ और कभी-कभी मुझे गुस्सा भी आता है, पर फिर मैं सोचता हूँ कि मेरे दोस्त तो मुझे प्यार से बुला रहे हैं, इसीलिए मैं कभी भी दुखी नहीं होती हूँ अगर मुझे कोई चिढ़ाता है तो। और मैं भी किसी को नहीं चिढ़ाती हूँ क्योंकि मुझे कभी-कभी अच्छा भी नहीं लगता है, इसीलिए मैं किसी को नहीं चिढ़ाती और मुझे कोई चिढ़ाता है तो मैं ज़्यादा दुखी नहीं होती। इसी के साथ हम आज का वीडियो समाप्त करते हैं और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए अगर आप नए हैं, और जुड़े रहिए ncert eTeaching के साथ। बाय बाय, टेक केयर बच्चों।